हेलो बच्चों, कैसे हो आप सब? I hope आप सब अच्छे होंगे, आपकी फैमिली में भी सब लोग अच्छे होंगे। मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक के ऊपर आज हम डिस्कस करेंगे। आज हम बात करेंगे कि भाई क्या AKTU University ने गाइडलाइंस दी है कोविड नाइनटीन के लिए। कोविड नाइनटीन के बहुत सारे केसेस आ रहे हैं। लखनऊ डीएम ने भी इस नोटिफिकेशन में साझा किया है और उन्होंने भी ये गाइडलाइंस जारी की है। हर एक कॉलेज, हर एक इंस्टीट्यूट के लिए, ये इवन सिर्फ एकेटीयू के लिए नहीं है, ये गाइडलाइंस हर स्टूडेंट को भी फॉलो करनी चाहिए। भाई कोविड के केसेस बहुत ज्यादा हो रहे हैं और लास्ट टाइम जो कोविड का हाल हुआ था दो हज़ार बाईस में, दो हज़ार इक्कीस में, तो भाई उसको हम नहीं भूल सकते हैं। जितना बुरा हाहाकार मचा था, किसी ने अपने पापा को खोया है, किसी ने भाई को खोया है, किसी ने मम्मी को खोया है, तो बहुत सारी ऐसी चीजें हैं जो कि जुड़ी हुई हैं इमोशनली। तो आप लोग जरूर उसका पालन करें। और वैसे भी आप लोग फार्मा सेक्टर से हैं, आप लोगों को तो सबसे पहले गाइडलाइंस फॉलो करनी चाहिए। इसमें कोई ऐसा नहीं है कि हम हाँ दिखावा कर रहे हैं, नहीं, हम सेफ्टी पर्पस के हिसाब से अपने पेरेंट्स को भी बताएं और साथ ही साथ खुद भी ये सारी गाइडलाइंस फॉलो करें, वो बहुत जरूरी है। मेडिकल फील्ड से होने का फिर फायदा क्या होगा अगर हम ही ये गाइडलाइंस फॉलो नहीं करेंगे, अगर हम ही ये सेफ्टी सिक्योरिटी पर्पस यूज नहीं करेंगे। ठीक है, सबसे पहले तो स्वागत है आप सभी का हमारे इस यूट्यूब चैनल bsp Pharmacy पे। मैं sakshi Rajput इसी तरीके की इंफॉर्मेटिव वीडियोज आप लोगों के लिए लेके आती रहती हूँ। सो, पूरी गाइडलाइन पढ़ लेते हैं। ये कंप्लीट नोटिफिकेशन के थ्रू ही हमें गाइडलाइंस मिली है। तो यहाँ पे देखिए क्या बोला गया है, क्या लखनऊ के कार्यालय ज्ञाप दिनांक बारह चार दो हजार तेईस द्वारा सूचित किया गया है कि भारत के कई प्रदेशों में कोविड नाइनटीन के केसेस में वृद्धि के साथ साथ प्रदेश के भी कई जिलों में कोविड के मामलों की संख्या में वृद्धि हुई है, जिनमें जनपद लखनऊ भी सम्मिलित है। यस, लखनऊ हो गया, गाजियाबाद हो गया, मेरठ हो गया, नोएडा हो गया, बहुत सारे केसेस यहाँ पे देखने को मिल रहे हैं कोविड नाइनटीन के। कोविड नाइनटीन के संक्रमण से बचाव एवं रोकथाम हेतु कार्यालय ज्ञाप में उल्लेखित दिशा निर्देशों का कड़ाई से अनुपालन किए जाने के निर्देश दिए गए हैं। अतः आपसे अपेक्षा है कि उपरोक्त अनुसार कार्यवाही करने का कष्ट करें। देखिए इसमें कुछ यहाँ पे नियम कानून दिए हैं, किस किस को कॉलेज में नहीं जाना है, किन स्टूडेंट्स को कॉलेज जाने से रोकना है, सारी चीजें हैं, उनके ऊपर हम डिस्कस कर लेते हैं वन बाय वन करके। ठीक है, तो जैसे कि यहाँ पे फर्स्ट दिया हुआ है, कार्यालयों पर कोविड प्रोटोकॉल का अनुपालन कराया जाए। जितने भी कॉलेजेस हैं वहां पे कोविड प्रोटोकॉल्स का पालन कराया जाए। कार्यालयों में मास्क, सैनिटाइजर एवं सोशल डिस्टेंसिंग का अनुपालन सुनिश्चित कराया जाए। यस, मतलब, अ, मास्क ले, सबको मास्क लगा के आना है, अ, सैनिटाइजर सबके पास होना चाहिए और जो सोशल डिस्टेंसिंग है उसके साथ ही स्टूडेंट्स को वहां पे, अ, जो, एंटरटेन है वो किया जाए। उसके बाद नेक्स्ट है कार्यालयों में साफ सफाई सुदृढ़ रखी जाए। सबसे पहले ध्यान रखना है कि जितने भी कार्यालय हैं या फिर कॉलेजेस हैं सब में साफ सफाई का ध्यान रखा जाए। बिना mask, no mask entry entry ना दी जाए, बिना मास्क के एंट्री ना दी जाए। कार्यालयों में प्रवेश द्वारों पर थर्मल स्कैनिंग की व्यवस्था की जाए, थर्मल स्कैनिंग की व्यवस्था हो मतलब डोर पे ही। उसके अलावा नेक्स्ट है दरवाजे, रेलिंग, लिफ्ट, पार्किंग क्षेत्र इत्यादि को समय समय पर सैनिटाइज किया जाए। जहां पे ज्यादा भीड़ भाड़ वाला एरिया होता है, जहां से लोग बाग डेली ट्रेवल कर रहे हैं, उसको डेली साफ किया जाए। जैसे कि लिफ्ट हो गया या फिर अब बाकी की जैसे पार्किंग हो गई, वहां पे भी डेली कारें आ रही हैं जा रही है, रेलिंग हो गया जिसको टच करके लोग बाग निकल रहे हैं। सर्दी जुकाम बुखार या फ्लू के लक्षण होने पर घर पर ही क्वारंटीन रहने एवं कोविड जांच कराने हेतु निर्देशित किया जाए। ठीक है जी, अब बात कर लेते हैं जितने भी हमारे जैसे कि जितने भी हमारे कॉलेजेस वगैरह हैं उनके बारे में अब हम बात कर लेते हैं। ठीक है जी, चलिए नेक्स्ट बात कर लेते हैं। ये तो हो गया कार्यालयों की बात, ठीक है। यही सेम नोटिफी यही सेम गाइडलाइंस जो है वो कॉलेज और स्कूलों के लिए भी है। ठीक है, तो स्कूल कॉलेज हेतु दिशा निर्देश यहाँ पे देख लेते हैं कि इनके लिए क्या दिशा निर्देश है। पहले इसको मैं कर लेती हूँ इरेज। अब देखिए फर्स्ट है स्कूल कॉलेज में बच्चों, विद्यार्थियों, शिक्षकों को मास्क पहनने एवं सोशल डिस्टेंसिंग का अनुपालन करने हेतु निर्देशित किया जाए। नेक्स्ट है कक्षा में बच्चों के बीच पर्याप्त दूरी रखते हुए बैठाया जाए। नेक्स्ट है स्कूलों कॉलेजों में प्रवेश द्वारों पर थर्मल स्कैनिंग की व्यवस्था की जाए। ध्यान से सुनना, ये सारे प्रोटोकॉल्स हैं, मतलब कोविड नाइनटीन दोबारा से स्प्रेड हो रहा है, क्या सारी चीजें दोबारा से ऑनलाइन मोड में आ जाएगी? ईश्वर करे कि ऐसा अगर ऑनलाइन मोड में आती भी है लेकिन सब लोग सेफ रहें, है ना, किसी की भी मौत ना हो, कोई भी अपने फैमिली मेंबर को ना खोए, बस हम यही प्रे करते हैं। बाकी तो सब ईश्वर के हाथ में है कि क्या होना है क्या नहीं होना है। स्कूल कॉलेजों के हाथ आ, धोने के साबुन एवं पानी अथवा हैंड सैनिटाइजर की व्यवस्था सुनिश्चित की जाए। कॉलेज और स्कूलों में जब स्टूडेंट वॉशरूम वगैरह जाता है तो वहां पे हाथ धोने की अच्छे से साबुन की या फिर सैनिटाइजर की, आ, सब जब वो अच्छे से हैंड वॉश कर ले उसके बाद सैनिटाइजर की वहां पे व्यवस्था की जाए। दरवाजों, रेलिंग, झूले इत्यादि को समय समय पर सैनिटाइज किया जाए। यदि किसी बच्चे को खांसी, सर्दी, जुकाम, बुखार आदि की समस्या हो तो उन्हें स्कूल कॉलेज न भेजा जाए तथा चिकित्साएं परामर्श प्राप्त कर उपचार प्रदान करे। यस, अगर किसी बच्चे को खांसी, जुकाम या फिर फीवर की प्रॉब्लम है तो ऐसे स्टूडेंट को कॉलेज आने से रोका जाए, उसको कॉलेज ना आने दिया जाए जब तक वो कंप्लीटली सही ना हो जाए। ठीक है, तो ये कुछ गाइडलाइंस हैं AKTU University की जो कि ऑफिशियल वेबसाइट पे ही उन्होंने सर्कुलर के थ्रू हमें बताई है। आप लोग इसका पालन जरूर करें, जितने भी कॉलेजेस हैं वो भी इसका पालन जरूर करें। स्टूडेंट्स अपने आप से खुद से इसका पालन करें। एक सैनिटाइजर की बोतल हमेशा अपने बैग में रखें और हमेशा मास्क वियर करके रखें, ठीक है। बाहर आने जाने से खुद को रोके, स्ट्रीट फूड खाने से खुद को रोके, क्योंकि बाहर का खाओगे तो जरूर उसमें इन्फेक्शन और इन्फेक्टेड सारी चीजें आपको हो लग सकती हैं, ठीक है। और वैसे भी बहुत वायरल चल रहा है, मुझे खुद अभी 15 से 20 दिन में फीवर की प्रॉब्लम हो गई थी, फिर उसके बाद वायरल इन्फेक्शन हो गया था, ठीक है, स्टमक में इन्फेक्शन हो गया था। तो बहुत सारी चीजें ऐसी हुई हैं जो कि ये एटमॉस्फेयर के कारण हो रहा है, सबको देखने को मिल रही है ये प्रॉब्लम। तो अब आज का टाइम ऐसा हो गया है, पॉल्यूशन इतना हो गया है, एयर हमारी इतनी पॉल्यूटेड है कि जो बीमारी है वो हवा के थ्रू फैलती है, एक बंदे को नहीं होती, सबको होती है। तो भाई ये सारी चीजें चल रही हैं, तो अपने खान पीन पे बहुत ज्यादा फोकस करें, फल फ्रूट्स खाएं, गर्मी वैसे भी आ गई है, जितना हो सके लिक्विड का सेवन करें, जितना हो सके आप लोग लिक्विड पिएं, फल फ्रूट खाएं, जंक फूड खाने से बचें, पिज्जा बर्गर इनसे बचें, ये बहुत खराब है। कभी कभी चल जाता है, मैं ये नहीं बोलूंगी कभी नहीं खाना चाहिए, नहीं खाना चाहिए, लेकिन जो daily daily chowmein momos burger खाते हैं आज के टाइम का यूथ, आज के टाइम के बच्चे, उनके लिए बहुत डेंजरस हो जाएगा सारी चीजें। आने वाले टाइम में जो एज है ना वो लगभग 40-50 साल ही रह जाएगी बंदे की, इससे ज्यादा वो जी नहीं पाएगा। तो बहुत खराब सिचुएशन हो रही है, खान पीन बहुत बेकार हो रहा है, पोल्यूशन बहुत ज्यादा हो रहा है, पोल्यूटेड एयर है चारों तरफ, स्मार्ट सिटीज बन रही है, लेकिन ये नहीं पता कि वो स्मार्ट सिटीज हमें अंदर से खोखला कर रही है, है ना। चलिए ओके, और मैं आपसे ये भी पूछना चाहूंगी कि क्या आपने सेकंड और फोर्थ सेम का कोर्स ज्वाइन कर लिया? अगर नहीं ज्वाइन किया है तो अभी जाइए कोर्स को ज्वाइन कीजिए, बहुत इंपॉर्टेंट है आप लोगों के लिए। बहुत इंपॉर्टेंट इसलिए भी है because second same और fourth sem, sixth sem, eighth sem, इनके लिए आपको टाइम नहीं मिलेगा, बहुत कम टाइम है। आपके एकेडमिक कैलेंडर के थ्रू आपके एग्जाम जो है वो 15 मई से 5 जून के बीच में खत्म हो जाना है, लेकिन अगर हम उसे एक्सटेंड भी करें तो कहाँ तक ले जाएंगे, जून तक ले जाएंगे, लेकिन फिर भी उसमें भी आपके पास एक महीना मैक्स टू मैक्स बचा है तैयारी के लिए। अब एक महीने में छह महीने का कोर्स करना है तो आप खुद से तो प्रिपरेशन नहीं कर पाओगे, उसके लिए गाइडेंस की, उसके लिए एक ऐसे सपोर्टिव टीचर्स की जो कि आपको दिन रात पढ़ाने की भी कैपेसिटी रखते हो। जाइए bsp Pharmacy वो कैपेसिटी रखता है जो कि आपको 8-12 घंटे की भी हमने लाइव करवाई है, मैराथन करवाई है सिर्फ आपकी प्रिपरेशन के लिए। कॉम्पिटेटिव एग्जाम्स के लिए आपको मैराथन भी देखने को मिलेगी, कोर्सेज भी देखने को मिलेंगे, लेकिन यहाँ पे हम आपकी प्रिपरेशन करवा रहे हैं ग्रेज-, ग्रेजुएशन के सेमेस्टर्स की। सो, ये अपने आप में एक बहुत बड़ी बात है, क्योंकि जब आप यहाँ सेमेस्टर्स में ही खुद को इतना मजबूत कर लेंगे कि आपको बाद में कंपटीशन के अलग से कोर्सेज लेने की जरूरत ही नहीं पड़ेगी। यही स्ट्रेटेजी हमारे टीचर्स फॉलो कर रहे हैं, यही स्ट्रेटेजी हम फोर्थ सेम में फॉलो कर रहे हैं कि आपको बाद में जीपेट की अलग से कोचिंग ना करनी पड़े, आपको बाद में गवर्नमेंट फार्मासिस्ट के लिए अलग से कोचिंग ना करनी पड़े। थ्योरी के साथ एमसीक्यूज भी सॉल्व करवाएंगे मेरे टीचर्स। जाइए विजिट कीजिए, कोर्सेज में ज्वाइन कीजिए। फॉर मोर इन्फॉर्मेशन आप हमारे कॉन्टैक्ट डिटेल से कॉन्टैक्ट भी कर सकते हैं। मिलेंगे नेक्स्ट इंफॉर्मेटिव वीडियो के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद, नमस्कार।